हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में। देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो आ, मैं यहाँ पर इस वीडियो में आपको जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत या फिर जैन धर्म की शिक्षाओं के बारे में बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, जब जैन धर्म का उदय हुआ था उस समय चारों तरफ लोगों में अंधविश्वास, आडंबर आदि छाया हुआ था। उसी समय जैन धर्म का उदय हुआ, ठीक है, तथा इस धर्म की अच्छाइयों की ओर लोग चल पड़े थे। तो जैन धर्म में ऐसी कौन सी बात थी जो ऐस जो या फिर अपन बोल सकते हैं कि भाई जैन धर्म में ऐसी कौन सी शिक्षा दी गई थी जिससे लोगों का आगमन जैन धर्म की ओर हुआ। तो आज हम उन्हीं शिक्षाओं के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिए, जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। जैन धर्म हो या फिर आपका बौद्ध धर्म हो, इनके प्रमुख सिद्धांत या इनकी शिक्षाओं के बारे में पूछ लिया जाता है। तो मैं यहाँ पर आपको डिटेल से जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों के बारे में बताऊंगी। तो देखिए, जैन धर्म में जो प्रमुख सिद्धांत है वह है निवृत्ति मार्गी। तो निवृत्ति मार्गी का अर्थ होता है खत्म करना, अर्थात संसार दुखों का सागर है और दुखों से यदि हम लोग दूर हो जाएंगे, अपनी इच्छाओं, तृष्णाओं आदि को हम हमारे काबू में कर लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, निवृत्ति मार्गी हो जाएगा। ठीक है, तो व्यक्ति की वो चाहे कोई भी हो, व्यक्ति में अपनी इच्छाएं जागृत होती हैं और एक इच्छा पूरी नहीं होती, दूसरी इच्छा उसमें आ जाती है कि अब मेरे पास ये चीज़ नहीं है, यदि वो चीज़ आ गई आज मेरे पास आ, मेरे पास एक्टिवा नहीं है, यदि एक्टिवा आ गई तो फिर आज मेरे को कार चाहिए, कार आ गई तो मेरे को प्लेन चाहिए। तो ऐसी ऐसी इच्छाएं उसमें जागृत होती जाती है। इसलिए अपनी इच्छाओं को काबू में कर लेना, अपनी इच्छाओं को मार लेना, अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल कर लेना ही क्या होता है, निवृत्ति मार्गी होता है। तो जैन धर्म है वह कहता है कि निवृत्ति मार्गी बनो, और जैन धर्म का प्रमुख सिद्धांत है निवृत्ति मार्गी। तो जैन धर्म भी बौद्ध धर्म के भांति निवृत्ति मार्गी धर्म है। जैन धर्म एक भिक्षु धर्म है। इस धर्म का मानना है कि मानव शरीर क्षणभंगुर है। जैन धर्म मनुष्यों को दुखों से छुटकारा दिलाने हेतु तृष्णाओं के त्याग पर बल देता है। ठीक है, जैन धर्म कहता है कि मनुष्य को धन, परिवार, संसार आदि को त्याग कर भिक्षु बनकर भ्रमण करके जीवन यापन करना चाहिए। तो ये हुआ आपका जैन धर्म का निवृत्ति मार्गी सिद्धांत। ठीक है, इसके साथ ही साथ जैन धर्म है वह आत्मवादिता में विश्वास करता है, यानी यह आत्मा में विश्वास करता है, वेदों में विश्वास नहीं करता है। यह अनीश्वरवादिता है, अनीश्वरवादी धर्म है, अर्थात किसी ईश्वर को नहीं मानता। जैन धर्म में वह कर्म व पुनर्जन्म में विश्वास करता है, अर्थात जैसा आप कर्म करोगे आपको वैसा ही फिर से जीवन मिलेगा, जन्म मिलेगा। जैन धर्म में निर्वाण को माना गया, अर्थात मोक्ष प्राप्ति। अब देखिए जैन धर्म का अगला जो सिद्धांत है वह है पंच महाव्रत है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, पहले भी मैंने आपको पहले वाले वीडियो में भी बताया है कि पंच महाव्रत क्या थे और इन पंच महाव्रतों के बारे में हमने डिटेल से पहले पढ़ लिया है और हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं। तो जो पांच महाव्रत थे जैन धर्म में, उनमें जो प्रथम चार महाव्रत हैं इनका प्रतिपादन जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने किया और पांचवा तथा जो अंतिम जो महाव्रत है उसको 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने इसका प्रतिपादन किया था। ठीक है, तो सबसे पहले है सत्य। तो जैन साधु और साध्वी कभी भी झूठ नहीं बोलते, चाहे कितनी भी कठिनाई हो उनके जीवन में आ जाए, वो कभी भी झूठ नहीं बोलते, अर्थात लोभ, मोह, माया, लालच आदि से वो दूर रहते हैं। फिर आपका अगला महाव्रत आता है अस्तेय। तो जैन धर्म में चोरी नहीं करना ही अस्तेय कहलाता है। जैन धर्म में चोरी नहीं कर सकते तथा किसी ने चोरी कर भी ली हो तो वह पापी कहलाता है। फिर आपका अगला आता है अहिंसा। तो जैन धर्म का जो जैन धर्म का जो पंच महाव्रत है उसमें एक महाव्रत है अहिंसा। और जैन धर्म में ये भी कहा गया है अहिंसा परमो धर्म है, अर्थात जीवों के प्रति दया भाव रखना चाहिए। तो जैन साधु साध्वी किसी भी जीव के हिंसा नहीं करते हैं, छोटे से छोटे जीव को भी पीड़ा नहीं देने की प्रतिज्ञा के साथ ही अपना जीवन वो जीते हैं। फिर अगला आता है पंच, अगले पंच महाव्रत में अगला महाव्रत आता है अपरिग्रह है, अर्थात जैन साधु अपने पास पैसा नहीं रखते, अर्थात किसी चीज़ का वो संग्रह नहीं करते, वे किसी भी प्रकार की चल या अचल संपत्ति नहीं रखते तथा न किसी चीज़ का संग्रह वो करते हैं। फिर अगला जो अंतिम जो पंच महाव्रत है वह है ब्रह्मचर्य। जैन साधुओं को पूरी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है, उनके नियम काफ़ी सतर्कता भरे होते हैं। साधुओं के लिए स्त्री चाहे वह किसी भी उम्र की हो तथा साध्वी के लिए पुरुष चाहे वह किसी भी उम्र का हो, उसके लिए विजातीय स्पर्श निषिद्ध है, अर्थात विषय वासनाओं का त्याग ही क्या है, आपका ब्रह्मचर्य है। अब देखिए अगला सिद्धांत आता है पंच अणुव्रत। तो जैसे पंच महाव्रत थे वैसे ही पंच अणुव्रत होते हैं। तो पंच महाव्रत थे वो जो संन्यास, संन्यासी लोग होते थे, जो भिक्षु लोग होते थे, उनके लिए होते थे। अब जो अणुव्रत है, अणुव्रत यानी इनमें थोड़ी बहुत सरलता थी, ये गृहस्थों के लिए होते थे। तो जैन धर्म में गृहस्थों के लिए पंच अणुव्रतों की व्यवस्था है, इनके पालन करने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होती है। अहिंसा अणुव्रत, सत्य अणुव्रत, अस्तेय अणुव्रत, अपरिग्रह अणुव्रत और ब्रह्मचर्य अणुव्रत। फिर आता है आपका सृष्टि। तो जैन धर्म में वह सृष्टि अर्थात संसार के बारे में क्या कहता है? तो जैन धर्म में वह संसार के बारे में कहता है कि संसार शाश्वत है, नित्य है, अनिश्वर है तथा वास्तविक और अस्तित्व वाला है। फिर आता है ईश्वर। तो जैन धर्म में ईश्वर को माना गया है या नहीं माना गया है? कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, तो आपको अच्छे से यहाँ पे वीडियो को देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए, याद करना चाहिए। जैन धर्म ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता, ठीक है। क्या करता है? जैन धर्म है वह ईश्वर को के अस्तित्व को स्वीकार नहीं करता। संसार का सृष्टिकर्ता ईश्वर नहीं है। जैन धर्म कहता है कि संसार पहले भी था, अब भी है तथा आगे भी रहेगा। फिर है नग्नता। तो जो 23वें तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ, इन्होंने बताया है कि भाई वस्त्र धारण करना चाहिए लोगों को, तो उन्होंने अपने अनुयायियों को वस्त्र धारण करने की अनुमति दी थी, लेकिन महावीर स्वामी ने पूर्ण नग्नता का आदेश दिया था। फिर आता आपका कर्म। तो जैन धर्म में वह मनुष्य को स्वयं अपने भाग्य का निर्धारक मानता है, अर्थात जैसा कर्म वह करेगा वैसा ही वह आगे के जन्म में भुगतेगा भी। चाहे अच्छा कर्म करेगा तो अच्छे, अच्छी जगह पे वो जन्म लेगा और बुरे कर्म करेगा तो वह नर्क में जाएगा, ठीक है। तो मनुष्य अपने जीवन का खुद ही उत्तरदायी होता है, उसके सभी सुख व दुख उसके कर्मों पर निर्भर करते हैं। मनुष्य जैसे कर्म करेगा वैसे ही फल पाएगा तथा उसे वैसा ही पुनर्जन्म मिलेगा। फिर है अगला सिद्धांत है, अच्छा इसी में ही सॉरी बता देती हूँ, मनुष्य के जो कर्म का जो सिद्धांत है उसी में ही आठ प्रकार के कर्म बताए गए हैं। ज्ञानवरणीय, आयु कर्म, नाम कर्म, गोत्र कर्म और आपका अंतराम कर्म, दर्शनावरणीय कर्म, वेदनीय कर्म और मोहनीय कर्म, ठीक है। अब आपके आते हैं त्रिरत्न। तो त्रिरत्न का सिद्धांत हमने त्रिरत्न के बारे में डिटेल से पहले बता भी दिया है, फिर आपको यहाँ पर एक बार बता देते हैं। तो त्रिरत्न मतलब तीन आभूषण। तो जैन धर्म के जो तीन आभूषण हैं वो हैं त्रिरत्न, अर्थात मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक बताया गया है त्रिरत्नों को। और मनुष्य अपने पूर्व जन्म के कर्म फल का नाश करता है और इस जन्म में किसी प्रकार का कर्म फल संग्रहित वो ना करे ताकि उसे मोक्ष प्राप्ति हो जाए। और यह लक्ष्य त्रिरत्नों का पालन तथा अभ्यास करने से प्राप्त होता है।
तो इस प्रकार से त्रिरत्नों का पालन करने के लिए जैन धर्म में कहा गया है। त्रिरत्न कौन कौन से वो देख लेते हैं जल्दी से यहाँ पर। सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र या आचरण। तो सम्यक ज्ञान सत्य या असत्य का ज्ञान ही क्या हुआ है? सम्यक ज्ञान। सम्यक दर्शन यथार्थ ज्ञान के प्रति श्रद्धा ही सम्यक दर्शन है, अर्थात सत्य का ज्ञान। सम्यक चरित्र या आचरण अहितकर कार्यों जैसे मनुष्य वध कर दिया या पशु वध कर दिया, इन सभी का निषेध तथा हितकर कार्यों का आचरण में अपनाना ही क्या है? सम्यक चरित्र है। अब देखिए पांच प्रकार का ज्ञान, तो पांच प्रकार के ज्ञान के बारे में भी हमने पहले वाले वीडियो में बताया है। जैन धर्म में पांच प्रकार का ज्ञान क्या था? श्रुति ज्ञान, अवधि ज्ञान, मनःप्रिय ज्ञान, कैवल्य ज्ञान और मति ज्ञान। फिर देखिए अगला सिद्धांत आता है स्यादवाद का सिद्धांत। किसी स्यादवाद, ठीक है, तो जैन धर्म में ये जो आपका स्यादवाद का सिद्धांत है ये महत्वपूर्ण सिद्धांत है, कई बार परीक्षा में इससे रिलेटेड पूछा जाता है। तो सबसे पहले तो यही है कि भाई स्यादवाद को और किन किन नामों से भी अपन जान सकते हैं या जाना जाता है या इसके बारे में पूछा जाता है, वो है स्यादवाद है, ये सप्तभंगी सिद्धांत, सापेक्षतावाद और अनेकांतवाद, इन नामों से भी जाना जाता है। होता क्या है स्यादवाद? तो किसी वस्तु के अनेक गुणों को समझने, समझाने और अभिव्यक्त करने का ये एक सिद्धांत है। तो जैसे कि भिन्न भिन्न दृष्टिकोणों से किसी वस्तु को अपन लोग देखते हैं, अलग अलग दृष्टिकोणों से, वही क्या हो गया? सप्तभंगी सिद्धांत हो गया। आगे के वीडियो में हम आपको स्यादवाद के बारे में और ज़्यादा डिटेल से बताएंगे। यहाँ पर आप देखिएगा, किसी वस्तु के संदर्भ में स्याद पूर्वक सात प्रकार के निर्णय लिए जा सकते हैं, जैसे स्याद है, स्याद नहीं है, स्याद है और नहीं है, स्याद अव्यक्त है, स्याद है और स्याद अव्यक्त है, स्याद नहीं है और अव्यक्त है, स्याद है और नहीं है तथा अव्यक्त है। फिर अगला सिद्धांत आता है पाप, ठीक है। तो जैन धर्म में पाप से संबंधित अठारह तरह के पापों का वर्णन किया गया है। वो है हिंसा, अस्तेय, चोरी, असंयत में रति तथा संयत में अरति, मैथुन, राग, द्वेष, परिग्रह, मिथ्या दर्शन, रूपी शल्य, दोषारोपण, चुगली, माया, लोभ, कलह, क्रोध, मान, परनिंदा और मिथ्या। ये जिस व्यक्ति में होंगे ये गुण, वो सारे अवगुण, वो सारे के सारे क्या कहलाएंगे? जैन धर्म में पाप कहलाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोगों ने जैन धर्म से संबंधित जैन धर्म के सिद्धांतों के बारे में पढ़ा है। तो इन सिद्धांत ये सिद्धांत जो हैं, ये चैप्टर है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको एग्जाम की दृष्टि से इसको अच्छे से याद करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। और हमने कोशिश करी है कि इस चैप्टर के बाहर से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा और अच्छे से पढ़िएगा।
और हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।